गाइस, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 200 Watt solar panel से 200 एम्पियर की solar battery या फिर इन्वर्टर battery को चार्ज होने में कुल कितना समय लगेगा, कितना देर में हमारा 200 एम्पियर का battery जो है हमारे 200 Watt solar panel से चार्ज होगा। तो ये हम आपको इस वीडियो में काफ़ी डिटेल में बताएंगे और ये जो मैं आपको टाइमिंग बताऊंगा ये एग्जैक्ट टाइम हो सकता है, हो सकता है कि एक दो घंटा ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन जो मैं आपको टाइमिंग बताऊंगा ये 100% कंफर्म है। देखिए, solar कितना पावर बनाता है, कितना करंट बनाता है, ये सारा कुछ डिपेंड करता है धूप के ऊपर। लेकिन अगर टोटली देखा जाए, अगर सुबह से शाम तक धूप अगर तेज़ रहता है तो ही उसी के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा। अगर धूप डाउन होता है तो उसका इस वीडियो से कोई लेना देना नहीं है। अदरवाइज आप कहोगे कि जो आपने टाइमिंग बताया हुआ है उतने टाइम में हमारा battery चार्ज नहीं होता है, तो धूप ऊपर नीचे होगा तो इसका इस वीडियो से कोई लेना देना नहीं है। अगर धूप तेज रहता है तो वो टाइमिंग जो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में वो 100% कन्फर्म है। हालांकि एक दो घंटा ऊपर नीचे हो सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं कि 200 Watt solar panel से 200 Ampere battery को चार्ज होने में कितना समय लगेगा, कितने देर में हमारी battery Full Charge हो जाएगी। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ज़रूरी ये है समझना कि 200 वाट जो solar panel है वो करंट कितना बनाता है। करंट की बात करें तो गर्मी के सीजन से हम स्टार्ट करते हैं। तो गर्मी के सीजन में क्या होता है, 7 बजे सुबह से हमारा solar panel करंट बनाना शुरू करता है और इवनिंग के 6 बजे तक वो करंट बनाते रहता है। अब ये नहीं है कि सुबह भी एक जैसा करंट बनाता है, शाम में भी एक जैसा करंट बनाता है। टाइमिंग तो अलग अलग है, लेकिन उसके ऊपर करंट भी अलग अलग है। जैसे सुबह का टाइम में करंट कम बनाएगा और नाइट और इवनिंग का टाइम में करंट जो है कम बनाएगा, दोपहर के टाइम में करंट अच्छी खासी बनाएगा। और इससे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि solar panel जो है 200 वाट का ये कितना एम्पियर अगर दोपहर के टाइम में ये करंट बनाता है। देखिए, इसकी मैक्सिमम जो कैपेसिटी है वो 10 एम्पियर है, लेकिन ये कभी 10 एम्पियर आउटपुट प्रैक्टिकली हमें सप्लाई नहीं देता है। दस दो सौ वाट का solar panel ये हमेशा 8 एम्पियर देता है, 8 एम्पियर से ज़्यादा नहीं दे सकता है। अब हम बात करें कि मॉर्निंग के टाइम पे ये कितना एम्पियर देगा, तो मॉर्निंग के टाइम पे 6 एम्पियर के आसपास में देगा सुबह 10 बजे तक। और 10 बजे के अब हम बात करें 2 बजे तक, 10 बजे से 2 बजे तक ये हमें 8 एम्पियर देगा। और 2 बजे से फिर 6 बजे तक अगर हम बात करें तो फिर ये 6 एम्पियर 5 एम्पियर के आसपास में आउटपुट सप्लाई देगा। तो सबसे पहले हमें इसका टोटल जो है वो एम्पियर देखना होगा कि ये कितना एम्पियर ये टोटल करंट बना रहा है एक दिन में। तो जैसा हमने आपको बताया, सुबह 7 बजे से लेकर के 10 बजे तक ये हर घंटे 5-6 एम्पियर करंट बनाता है। तो उसमें क्या होगा, मतलब कि 7 बजे से लेकर के 10 बजे तक यानी कि 3 घंटा, तो 3 घंटे में इसने कितना करंट बनाया, 18 एम्पियर। तो सुबह 7 बजे से लेकर के 10 बजे तक इसने 18 एम्पियर करंट बनाया हुआ है। अब 10 बजे से लेकर के 2 बजे तक अगर हम इसका टाइमिंग देखें तो यहाँ पर 4 घंटा हो जाता है। तो, तो पर घंटे ये 8 एम्पियर करंट बनाता है। तो टोटल हो गया यहाँ पर बत्तीस एम्पियर। और टोटल बात करें सुबह से लेकर के दो बजे तक तो यहाँ पर हो, हो जाता है पचास एम्पियर। अब इसके अलावा अगर हम और बात करें जैसे दो बजे से लेकर के शाम को छः बजे तक, तो ये करंट जो है वो एकदम कम बनाता है, क्योंकि मॉर्निंग के टाइम में जो है करंट तेज, धूप तेज होता है और दो बजे के बाद जो धूप का जो पावर होता है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो इसमें क्या होगा, पर घंटे वो पाँच एम्पियर ही आउटपुट देगा। तो इसमें क्या होगा, छः दो बजे से लेकर के छः बजे तक यानी चार घंटा, तो हम टोटल हो गया बीस एम, बीस एम्पियर। तो टोटल देखा जाए तो एक दिन में हमारा solar panel मात्र सत्तर एम्पियर ही करंट बनाता है। तो अब आपको लग रहा होगा कि 200 Ampere battery को चार्ज करने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, मतलब लगभग तीन दिन टाइम लगेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कि 200 एम्पियर की जो battery होती है उसको हमें पूरा 200 एम्पियर हमें चार्ज नहीं करना होता है, क्योंकि battery की एफिशिएंसी में ही डिपेंड करता है। अगर आप लिथियम battery चार्ज करते हो तो उसको हम 90 परसेंट तक इस्तेमाल करते हैं, और ट्यूबलर battery जो है, लीड एसिड battery जो है, इसको हम 70 परसेंट तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, अब यहाँ पर 200 एम्पियर में हम अगर 70 परसेंट यूज़ करते हैं तो यहाँ पर एक्चुअल जो हम यूज़ करते हैं battery की एम्पियर तो वो 140 एम्पियर, मतलब कि 200 Ampere battery में मात्र 140 एम्पियर ही हम इस्तेमाल करते हैं और बाकी का जो 60 एम्पियर होता है उसको हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो वो बाकी 60 एम्पियर जो है battery अपने आप में स्टोर करके रखता है ताकि उसको चार्ज होने में कोई प्रॉब्लम ना हो सके। अगर वो battery पूरी तरह से हम डिस्चार्ज कर देते हैं एकदम जीरो परसेंट, तब हमारी battery को चार्ज होने में काफ़ी समस्या हो सकती है और battery हमारी जल्दी ही ख़राब हो सकती है। तो इसलिए जब हमारी battery तीस परसेंट चार्ज रहती है तभी हमारा इन्वर्टर जो है लो बता देता है कि इससे ज़्यादा हम अपनी, इससे ज़्यादा हम battery को डिस्चार्ज नहीं कर सकते हैं। तो प्रैक्टिकली अगर हम देखा जाए तो 140 एम्पियर हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो हमारा 200 Watt solar panel एक दिन में कितना करंट बना रहा था, सिर्फ और सिर्फ सत्तर, सत्तर एम्पियर। तो इसके हिसाब से दो दिन समय लग जाएगा हमारी 200 Ampere battery को चार्ज होने में, अगर हम 200 Watt solar panel का इस्तेमाल करते हैं तो। ठीक है गाइस, ये जो मैंने आपको टाइमिंग बताया हुआ है, अगर धूप अच्छी खासी निकलती है तो ही आपका solar दो दिन में आपकी battery को चार्ज कर देगा। अदरवाइज धूप अगर कम रहता है तो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि उस आपका solar कितना टाइम लेगा आपकी battery को चार्ज करने के लिए। और हाँ, अगर आपको पता करना है कि आपका solar panel कितने बजे कितना एम्पियर देता है तो आपको एक एम्पियर मीटर खरीदना होगा और एम्पियर मीटर को कनेक्ट करना होगा। इसके लिए हमने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है कि एम्पियर मीटर को कैसे कनेक्ट करना होता है अपने solar और battery के बीच। ये अगर डिवाइस परचेस करके लगाते हो तो आपको टाइम टू टाइम हर सेकेंड आपको बताते रहे कि आपका solar panel आपकी battery को कितने एम्पियर से चार्ज कर रहा है। ठीक है गाइस, तो I hope कि सारा कुछ समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।